ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। यूँ तो मैंने आपको बहुत सारे मंत्र दिए हैं, बहुत सारे तंत्र दिए हैं, लेकिन ये जितने भी तंत्र हैं, जितने भी यंत्र हैं, इसको हर कोई नहीं कर पाएगा। जिसमें ये सामर्थ्य होगा, जिसमें साधनाओं में रुचि होगी, जो कि बचपन से ही या फिर एक रुचि होनी चाहिए, एक ऐसा अडिग विश्वास होना चाहिए, तब जाके ये चीज़ें काम करती हैं। यदि आप भीतर से कुछ और सोच रहे हैं और बाहर जो है कुछ और, तो ये चीज़ें काम नहीं करेंगी। ये चीज़ें तब काम करती हैं जब आप सब कुछ एक तरफ कर दें और यंत्र मंत्र तंत्र पर पूरा विश्वास करें, अडिग विश्वास। चाहे कुछ भी हो जाए, आपका जो मनोरथ है, जो आपका विश्वास है, वो डगमगाना नहीं चाहिए कि आप जो भी करेंगे वो सब कुछ फलित होगा। ऐसा सोचते हुए यदि आप ये करते हैं तो आपके भीतर कुछ ऐसी भगवत कृपा आ जाती है कि आपके काम स्वतः ही बनने शुरू हो जाते हैं। तो माँ कामाख्या का आज आपको एक ऐसा यंत्र दूंगा जो कि बहुत ही चमत्कारी है। अडिग विश्वास रखकर इस यंत्र को गोरोचन से बनाइए, किसी भी शुभ मुहूर्त में बनाइए और इसके बाद इसका ताबीज़ बनाकर पहन लीजिए। आपको इसके भीतर जो है एक स्टार सा दिख रहा होगा, उसके भीतर जो है अपने साध्य व्यक्ति का नाम लिखना है। जिसको भी आप आकर्षित करना चाहें उनका नाम आपको बीच में लिख देना है। और इसके बाद जो है इसको किसी चांदी के ताबीज़ में भरकर पहन लेना है। आप पाएंगे कि हफ्ते भीतर आपको जो भी साध्य था वो फ़ोन कर रहा है, आपसे बातें करना चाह रहा है, आपके पीछे पड़ गया है। और ये बहुत ही सरल यंत्र है। इसको वो सब कर पाएंगे जिनमें कि अडिग विश्वास है, यंत्र मंत्र तंत्रों को जो चलाना जानते हैं। ये एडवांस लेवल का है, इसलिए आप जो अभी अभी नए नए हैं वो इसको ना करें। जो गूढ़ रहस्य को जानते हैं, यंत्रों को चलाना जानते हैं, वो इसे बड़ी सरलता से कर पाएंगे। तो इसमें जो वार रहेगा वो रहेगा आपका बुधवार। आप कल कर सकते हैं इसको। और जो समय रहेगा वो रहेगा <clears throat> या तो ब्रह्म मुहूर्त में कर लीजिए या फिर आप शाम को कर लीजिए। ये दो समय रहेंगे।
और जब इसको आप बनाना शुरू करें तो सबसे पहले अपने इष्ट देव को, अपने ग्राम देवता को, अपने कुल देवता को प्रसन्न करें, कुछ भी मीठा चढ़ाएं और उसके बाद हाथ जोड़कर विनती करें कि प्रभु ये ये मेरे काम है, ये मेरी क्रिया है, इसको संपन्न करें और कुछ मीठा दें, मीठे की भेंट करें और उसके बाद इस यंत्र का निर्माण करें। माँ कामाख्या का ये यंत्र आपको वो सब दे सकता है जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। एक बार इस प्रयोग को करके देखिए तो आपके भाग्य के द्वार खुल जाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि मनमुटाव में पत्नी कहीं चली जाती है, पति जो है रूठ जाते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में भी इस प्रयोग को किया जा सकता है। या कोई रूपवती, कोई ऐसी मोहिनी आपको दिख गई हो जिसने कि आपकी रातों की नींदें उड़ा ली हों और आप चाहते हैं कि उसको अपने वश में करना, तो ये यंत्र सटीक है। यदि एक बार किसी पे कर दिया गया तो समझिए वो दिन देखेगी ना रात, और बस आप ही के गुण गाती रहेगी। ऐसा आप स्त्री पुरुष दोनों पे कर सकते हैं। और जब भी कभी यंत्र निर्माण करें तो कोई वीराना ढूंढे, कोई पहाड़ ढूंढे, कोई गुफा ढूंढे, कोई नदी तट ढूंढे, ऐसे स्थान पर जाकर यदि आप इसका निर्माण करते हैं तो बहुत जल्दी असर दिखता है। और जब हम ये क्रिया प्रारंभ करें तो उस दिन कोई अच्छा मुहूर्त होना चाहिए, कुछ ऐसा होना चाहिए जो कि शुभ हो, जैसे कि बुधवार को कोई भी किया गया कार्य सफल होता है। अब आप के अनुसार आप जैसे कई बार ऐसा भी होता है कि कई लोगों का कोई दिन अच्छा होता है, उस दिन किया गया कार्य उनका सफल होता है, तो आप उस दिन भी कर सकते हैं। या फिर होली दिवाली हो गई, शिवरात्रि हो गई, या फिर आप किसी भी ऐसे मुहूर्त में कर सकते हैं जो कि शुभ हो। पूर्णिमा पे कर लीजिए, अमावस्या पे कर लीजिए, इन दिनों पर भी ये पूर्ण फल देता है। तो ये जो यंत्र आप देख रहे हैं, ये यंत्र आपने बनाना है गोरोचन से, और इसके बाद इसको पहन लीजिए तो जो भी आपका साथी होगा वो बस टकटकी लगाए आपको देखता रहेगा। किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।